awat hi harse nahi नैनन नहीं सनेह, तुलसी वहाँ न जाइए चाहे कंचन बरसे मेघ। तुलसीदास जी कहते हैं कि यदि तुम अपने किसी सगे संबंधी या मित्र के घर में जाओ और तुम्हें देखकर उनका मन प्रसन्न न हो, न ही उनके नेत्रों में तुम्हारे प्रति प्रेम या स्नेह दिखाई दे, तो उसके दरवाजे पर नहीं जाना चाहिए, बेशक उसके घर में सोने की ही वर्षा क्यों ना हो रही हो। कहने का तात्पर्य ये है कि जब हम किसी के घर पर जाते हैं तो लोग बड़े ही प्रेम से हमसे मिलते हैं, हमारा सम्मान करते हैं, स्वागत सत्कार करते हैं, जैसा एक संबंधी को दूसरे संबंधी के साथ करना चाहिए। लेकिन कुछ स्थानों पर ऐसा भी देखा गया है कि यदि कोई सगा संबंधी घर आ जाए तो लोगों के चेहरे पर खुशी के बजाय एक उदासी का भाव नजर आता है, एक नकारात्मकता आ जाती है और वह नकारात्मकता निश्चित रूप से उसकी आंखों में सामने वाला देख सकता है। तुलसीदास जी इसी बात को समझाने का प्रयास करते हैं, यदि आपको किसी अपने की आंखों में सच्चा प्रेम न दिखे, बनावटीपन दिखे, दिखावे की भावना दिखाई दे, तो उस घर में हमें कभी नहीं जाना चाहिए, क्योंकि उनके मन में आपके प्रति सच्चा स्नेह अथवा प्रेम नहीं अपितु उपेक्षा का भाव है। और उस स्थान पर चाहे कितना भी बादल से सोने की ही बरसात क्यों ना हो रही हो, तो भी मनुष्य को उस घर में कभी नहीं जाना चाहिए। अपार धन संपत्ति होने के बावजूद भी जिसके मन में खर्च करने का भाव ही न हो, दूसरों के प्रति प्रेम भाव ही न हो, तो ऐसी धन संपत्ति का भला क्या उपयोग, क्या स्थान है। कोई किसी के घर जाता है तो उसके प्रेम भरे व्यवहार के कारण ही जाता है, केवल उससे अपना आदर सत्कार कराने के लिए नहीं जाता, अपने मन में स्थित उसके प्रति प्रेम भाव के कारण ही जाता है। मनुष्य को आत्मसम्मान खोकर कोई भी कार्य नहीं करना चाहिए। ईश्वर ने जितने भी जीव जंतुओं की रचना की है, उनके पेट भरने का उपाय भी साथ में ही कर रखा है। अतः हमें चाहिए कि हम अपने जीवन में मूल्यों को बनाए रखें।